हिमाचल प्रदेश के उना में लगातायर बारिश ने लोगों की मुश्किले बढ़ा दी हैं भारी बारिश की वज़ा से कई सरकारी दफ्तरों और रिहाशी इलाकों में पानी भर गया और हालात इतने बिगड़ गए कि जिला अधिकारी के दफ्तर और जिला कोट में भी पानी भरा हुआ नजर आया जबकि वहां रखा सामान भी पानी में डूबने की वज़ा से खराब हो गया पार्किंग से होते हुए गलियारे तक पानी ही पानी भरा हुआ दिखाई दिया बारिश के पानी ने पुलिस अधिक्षक के दफ्तर को भी नहीं छोड़ा और वहां भी हर तरफ पानी भरा हुआ नजर आया कुछ करमचारी इमारत के अंदर भरा हुआ पानी निकालने की कोशिश करते हुए दिखाई दिये ऐसे ही कुछ तस्वीरें रिहाईशी इलाकों से भी सामने आई वहाँ पर भी हर तरफ पानी भर गया जबकि लोग अपनी जान बचाने के लिए उचाई वाली जगहों पर जाते दिखाई दिये कुछ सडके भी बारिश के पानी से भर गई जिसकी वजह से वहाँ गुजरने वाले लोगों को काफी मुश्किल का सामना करना पड़ा जबकि खेतों में बारिश का पानी भरने से फसल खराब होने का खत्रा भी बढ़ गया पांच अगस्त को अयोध्या में भव्य राम मंदिर के लिए भूमी पूजन होना है प्रधान मंत्री निरेंद्र मोदी भूमी पूजन करेंगे भूमी पुजन के लिए पूरे जोर शोर से तैयारिया चल रही है हाना कि अयोध्या भूमी पुजन से पहले दिवाली सी जगमग हो गई है सर्यू के घाट से लेकर पूरे शहर को सजा दिया गया है अयोध्या में चारों तरफ दिये चल रहे हैं तो वहीं भूमी पूजन से पहले लोगों ने भजन किर्टन करना शुरू कर दिया है।